दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों इससे पहले मैंने आपको उत्तराखंड महिला सब इंस्पेक्टर भर्ती का पार्ट वन दिया था, तो उसमें हमने 20 क्वेश्चन डिस्कस किए थे। तो आज हम देखेंगे 20 से 40 क्वेश्चन और अगले वीडियो में फिर उसके बाद जो और क्वेश्चन है वो उसमें हम सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों पुलिस का सपना ज़रूर पूरा होगा अपना, जी हाँ दोस्तों ज़रूर पूरा होगा अपना पुलिस का सपना। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं, अगर आपने अभी तक फिजिकल में क्या क्या होता है, कैसे होता है और भी बहुत कुछ, बहुत सारी वीडियो दिए मैंने, आप लिस्ट में आके जॉब प्रोफाइल पर लिस्ट में आके उन वीडियो को देख सकते हैं। इसके अलावा उत्तराखंड पुलिस और कांस्टेबल के सारे पेपर वो आपको प्ले लिस्ट में मिल जाएंगे, आप प्ले लिस्ट में आके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है आपका दोस्तों, अगर आप पुलिस कांस्टेबल की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, महिला पुरुष या कोई भी और एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो तब भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। ये ना समझे कि ये एसआई का है, तो उस टाइम के हिसाब से दोस्तों एक कांस्टेबल के हिसाब से भी प्रश्न आप समझ सकते हैं, क्योंकि बहुत आसान क्वेश्चन है। और दोस्तों गद्यांश से भी प्रश्न है और वहाँ से पाँच क्वेश्चन आपके बनते हैं, पाँच क्वेश्चन या चार क्वेश्चन, वो अंत में है इस वीडियो को, इसलिए आप जरूर देखिए क्योंकि गद्यांश आपको पाँच नंबर पूरा दे जाएगा। तो पहला क्वेश्चन है, सुबोध, सुगम और सुपुत्र में उपसर्ग है। तो आपको इसमें उपसर्ग बताना है। उपसर्ग हुए शब्दांश होते हैं दोस्तों जो शब्द के आरंभ में लगकर उनके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं। तो सुबोध में मौ तो कहाँ से आ गया, ध भी नहीं होगा पढ़ते, उ भी नहीं होगा, तो सुबोध में सु, तो ये सभी लोगों का सही हुआ होगा। ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि सागर का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ये आपको इसमें बताना है। तो सागर का कौन सा नहीं है दोस्तों, ये भी आपके लिए बेहद आसान है, आपके मन में पाँच सेकंड के अंदर उत्तर आ जाना चाहिए। पयोधि, सिंधु, रत्नाकर या फिर शिवाधर। तो सागर को पयोधि भी कहते हैं, बिल्कुल सही है, सिंधु भी कहते हैं, रत्नाकर भी कहते हैं, जलधि भी कहते हैं, और ये तीनों सही है। कौन सा नहीं है? तो नहीं है हमारा ऑप्शन नंबर डी, शिवाधर नहीं है, तो ये हमारा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, परतंत्र का विलोम शब्द है। तो आपसे यहाँ पर परतंत्र का विलोम पूछा हुआ है। परतंत्र का परितंत्र होगा, परित्याग होगा, या पहुरातन होगा, या फिर स्वतंत्र होगा।
तो परतंत्र का नहीं पहुरातन होगा, नहीं परित्याग। अब दो क्वेश्चन है, परतंत्र का परितंत्र भी मत करना, तो परतंत्र का हो जाएगा स्वतंत्र। तो परतंत्र का अर्थ कह सकते हैं कि जैसे या गुलामी या फिर गुलाम, और एक तो इसको मतलब स्वतंत्र, तो ये आज़ादी, इस तरह से कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन है उपसर्ग, तो इसमें भी उपसर्ग बताना, अनु का के उदाहरण हैं। अनु, ये अनु उपसर्ग इसमें बताना आपको, अनुचर, अनुवाद, अनुकरण या फिर ये सभी। तो इसमें ये सभी, अनुकरण में भी अनु है, अनुचर में भी अनु है, अनुवाद में भी अनु है, तो इसमें भी आपको एक नंबर पूरे मिल गए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अनपढ़ में उपसर्ग होगा, नौ, पढ़, नप या फिर अन। तो उपसर्ग, तो ये भी आपके लिए बेहद आसान है, तो ये होगा अन। तो ऑप्शन नंबर ए में हमारा दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है, अब इसमें आपको रस बताना है। मेरो मन अनंत कहाँ सुख पावे, जैसे उड़ी जहाज का पंछी पुनि जहाज पे आवे। सूरदास प्रभु कामधेनु तजी छेरी कौन दुहावे। तो ये पंक्ति सूरदास की है। मेरो मन अनंत कहाँ सुख पावे, जैसे उड़ी जहाज को पंछी पुनि जहाज पे आवे। सूरदास प्रभु कामधेनु तजी छेरी कौन दुहावे। विभत्स रस है, शांत रस है, हास्य रस है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये आपको इसमें बताना है। तो दोस्तों बीभत्स की भी कोई बात नहीं हो रही है, बीभत्स यानी कि घृणा, इस तरह की कोई बात नहीं हो, तो हास्य रस की भी कोई बात तो इसमें कोई लग नहीं रही है, आप पहचान सकते हैं। इसमें हो जाएगा शांत रस। तो ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है हमारा शांत रस, क्योंकि जहाँ इसमें इस तरह के है कि क्योंकि जहाँ सांसारिक इच्छाओं के समन का आनंद हो वहाँ सांसारिकता के प्रति वैराग्य का भाव जो है उत्पन्न हो जाता है, तो वहाँ पर हमारा शांत रस होता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अपने पैरों पर खड़ा होना, अपने पैरों पर खड़ा होना मुहावरे का अर्थ है। तो मुहावरे भी तीन चार पाँच इतने पूछे गए थे, लगभग पाँच तो पूछे गए थे। अपने पैरों पर खड़ा होना, पैर बढ़ना, बच्चा बड़ा होना, इनमें से कोई नहीं, या फिर स्वावलंबी होना। तो अपने पैरों पर खड़ा होना, पैर बढ़ना बिल्कुल नहीं, बच्चा बड़ा होना है, बच्चे का बड़ा होना ये भी बिल्कुल नहीं। तो दोस्तों जैसे अभी आपकी जॉब नहीं लगी है, जब आप अपने पैर पर खड़े हो जाएंगे या फिर स्वावलंबी हो जाएंगे, तो इस तरह से ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है मान न मान मैं तेरा मेहमान, ये लोकोक्ति है और इसका आपको अर्थ बताना है। तो सबसे पहले आप आपके मन में उत्तर आ गया होगा पाँच सेकंड के भीतर। तो मान न मान मैं तेरा मेहमान, अच्छा मेहमान, बार बार मेहमान आना, ज़बरदस्ती गले पड़ना या फिर मेहमान का स्वागत करना। अब ये तो आप भली बात ही जानते होंगे कि मान न मान मैं तेरा मेहमान। तो इसका अर्थ ये हुआ कि आप ज़बरदस्ती किसी के गले पड़ना, तो ऑप्शन नंबर डी, बाकी ये ऑप्शन उचित नहीं है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें भी आपको रस बताना, और रस में से भी चार पांच क्वेश्चन अक्सर पूछे गए हैं। तनकर भाला यूं बोल उठा, राणा मुझको विश्राम न दे, मुझको बैरी से हृदय चोप, तू तनिक मुझे आराम न दे। अब दोस्तों इसको आपको पढ़ के ही लगेगा कि इसमें कौन सा रस आप बता देंगे। तनकर भाला यूं बोल उठा, राणा मुझको विश्राम न दे, मुझको बैरी से हृदय छोप, तू तनिक मुझे आराम न दे। पंक्ति में कौन सा रस है? रौद्र रस, करुण रस, वीर रस या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों तनकर भाला यूं बोल उठा, तो इसमें वीर रस की बात हो रही है, तो वीर रस हमारा, रौद्र रस की भी बात नहीं हो रही, करुण रस की भी बात नहीं हो रही, तो इसमें है वीर रस। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, तो इसमें भी रस ही पूछा गया था। तो सभी एक ही साथ जैसे रस हैं तो एक ही साथ दे दिए, या फिर संधि है तो एक ही साथ दे दिए। तो एग्जामिनर ने ज़्यादा कि अलग अलग जगह नहीं दिया, तो ज़्यादा मेहनत नहीं की, तो आपके लिए जो रस के क्वेश्चन है एक ही जगह दे दिए ताकि एक ही बार आप इनको सॉल्व कर लीजिए। तो रस है हमारा, हाथी देह, हाथी जैसी देह है, गैंडे जैसी खाल, तरबूज जैसी खोपड़ी, खरबूज जैसे गाल। तो आप इसको भी समझ गए होंगे, हाथी जैसी देह है, गैंडे जैसी खाल, तरबूज जैसी खोपड़ी, खरबूज जैसे गाल। रौद्र रस, करुण रस, हास्य रस या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हाथी जैसी देह तो इसमें हास्य रस हो जाएगा, गेंडे जैसी खाल तो इसमें मजाक उड़ाने वाली बात है, खरबूज जैसी खोपड़ी और खरबूज जैसे गाल तो इसमें हो जाएगा हमारा हास्य रस। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो इसमें भी आपको लोकोक्ति बतानी है। जीती मक्खी नहीं निकली जाती, यानी कि जीती मक्खी नहीं निकली जाती लोकोक्ति का अर्थ ईमानदार व्यक्ति, बेईमान व्यक्ति, जिंदा मच्छी को पकड़ना या फिर जान बूझ कर गलत काम नहीं किया जाता। जीती मक्खी नहीं निकली जाती तो ईमानदार व्यक्ति ये भी नहीं होगा, बेईमान व्यक्ति ये भी नहीं होगा, जीती मच्छी नहीं, जीती मक्खी नहीं निकली जाती, इसका मतलब मतलब कि जान पूछकर गलत काम नहीं किया जाता। ऑप्शन सी में है, तो ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही होगा। पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो इस बार भी तगड़े तगड़े वाक्य आएंगे, मतलब सही करना ध्यान से आप लोग। तो शुद्ध वाक्य, यह गाय का असली दूध है, यह गाय का असली दूध है, यह असली गाय का दूध है, यह असल गाय का दूध है, या उपरोक्त में से कोई नहीं।
असल गाय का दूध यह है, तो ये बिल्कुल गलत। यह असली गाय, यह असली गाय का दूध असली है, तो ये भी गलत है। तो यह गाय का असली दूध है, तो ऑप्शन नंबर ए में है। तो ये आसानी से आप सबने सॉल्व कर लिया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों इसके बाद सात क्वेश्चन और बचे हमारे, बाकी चालीस क्वेश्चन इसमें हैं। तो अगर आपके कितने सही हुए आप कमेंट में बता सकते हैं। अगर आप नहीं भी बताते तो आप खुद अपना मूल्यांकन कर सकते हैं कि आपके कितने सही हुए, और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा आप लोग इस वीडियो को। अगला क्वेश्चन है, निस्दिन बरसत नैन हमारे, सदा रहे पावस ऋतु हम पे, जब ते श्याम सिधारे। निस्दिन बरसत नैन हमारे, सदा रहे पावस ऋतु हम पे, जब ते श्याम सिधारे। उपरोक्त पंक्तियों में कौन सा रस है? दोस्तों जब विज्ञप्ति आ जाएगी तो उसके बाद रस और अलंकारों के अलग अलग वीडियो मैं आपको दूंगा, जिसमें कि बहुत सारे रस और बहुत सारे अलंकार जो कि आपके परीक्षा की दृष्टि से कांस्टेबल और एसआई के लिए दोनों के लिए इंपॉर्टेंट होंगे, वो मैं आपको जब विज्ञप्ति आ जाएगी तो तब मैं आपको ये वीडियो देने वाला हूँ। उसके बाद फिर व्हाट्सएप ग्रुप पर भी आपको जो मैटर होगा वो आपको देने वाला हूँ। तो इसमें हमारा कौन सा रस होगा? निस्तिन बरसत नयन हमारे, सदा रहे पावस ऋतु हम पे, जब ते श्याम सितारे। वात्सल्य रस, वियोग श्रृंगार रस, भक्ति रस। तो भक्ति की भी बात नहीं है दोस्तों यहाँ पर। निस्तिन बरसत नयन हमारे, तो वात्सल्य रस में भी नहीं होता है। तो वियोग की बात हो रही है कि निस्तिन बरसत नयन हमारे, सदा रहे पावस ऋतु हम पे, जब ते श्याम सितारे, तो उसमें वियोग श्रृंगार रस हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी में। अगला क्वेश्चन है, तो यहाँ पर आपसे पूछा है समास। पुस्तकालय में तत्पुरुष समास है, चौराहा में दिगु, काली मिर्च में कर्मधारय समास, ये सभी सही हैं। तो इस तरह के ऑप्शन में ज़्यादातर सभी सही हैं, कर देना चाहिए। पुस्तकालय, पुस्तकालय तत्पुरुष समास है, चौराहा चार राहों का समाहार यानी कि द्विगु समास है, काली मिर्च काली है जो मिर्च, तो इसमें भी हमारा कर्मधारय समास है। तो ये सभी हमारे सही हैं। या पुस्तक का आलय या पुस्तक के लिए आलय, तो इस तरह से इसका विच्छेद होगा। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें भी आपसे समास पूछा है, तो समास भी सब कुछ एक ही जगह दिए हैं, जैसे वाक्य रस भी एक ही जगह दे रखे हैं। बहुव्रीहि समास का उदाहरण है, तो इसमें आपको बहुव्रीहि समास बताना है। तो बहुव्रीहि समास क्या होता है दोस्तों, जहाँ पर जिस पद में कोई पद प्रधान नहीं होता, यानी कि दोनों पद मिलकर किसी तीसरे अर्थ की ओर, उसका तीसरे अर्थ की ओर संकेत करते हैं। जैसे पंकज, बाकी इसमें दे रखे हैं दशानन, दशानन यानी कि रावण, दस है आनंद जिसके, नीलकंठ नीला है कंठ जिसका अर्थात शिव, और गिरिधर जैसे कि गिरिधर यानी कि भगवान श्री कृष्ण गिरी को धारण करने वाले। तो इस तरह से तो ये उपरोक्त तो सभी सही हो जाएंगे।
अगला क्वेश्चन है, ग्रह का विलोम शब्द है गहना, त्याज्य, घर या फिर किला। तो ग्रह का विलोम शब्द हो जाएगा दोस्तों, किला तो नहीं होगा, घर भी नहीं होगा, तो ग्रह का होता है क्या? त्याज्य। तो ग्रह का अर्थ क्या होता है कि जैसे कोई ग्रहण करने योग्य चीज, और त्याज्य का हो गया त्याग करना, त्यागना। तो इस तरह से पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब ये आ गया आपका दोस्तों गद्यांश, सैंतीस से इकतालीस तक इसमें दिया है। मैंने दोस्तों आपको यूपीपीएससी का पेपर दिया था, उसमें हिंदी, तो अगर आपने वो नहीं देखा है तो बीस क्वेश्चन उसमें पीछे पूछे गए थे। तो इसी तरह के दोस्तों जैसे उत्तराखंड ये एसआई में पूछे गए हैं हिंदी के क्वेश्चन, तो इसी तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे, ज़्यादा लेवल नहीं था। बाकी कांस्टेबल के लेवल के भी उसमें क्वेश्चन पूछे गए थे, समास, संधि, बाकी जो गद्यांश था वो भी काफ़ी उसी में उत्तर मिल गए थे। आप उसको एक बार जरूर देखिए, प्ले स्टोर मिल जाएगा आपको। तो समस्याएं वस्तुतः जीवन का पर्याय हैं। सबसे पहले आपको इसको सॉल्व करने के लिए इसको एक दो बार ध्यान से पढ़ना होता है और टाइम का भी आपको ध्यान रखना होता है दोस्तों, क्योंकि एक घंटे में आपको यानी कि साठ ही मिनट में आपको सौ क्वेश्चन आपको पढ़ने भी होते हैं, उसके बाद गोले भी आपको भरने होते हैं, फिर टाइम मैनेजमेंट नहीं होता। फिर किसी को एक घंटे में जैसे और जो एग्ज़ाम होता है और एग्ज़ाम से थोड़ा इसलिए टफ हो जाता है क्योंकि यहाँ तीन सौ क्वेश्चन आपको तीन घंटे पढ़ने होते हैं, फिर टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पाता एग्ज़ाम में। तो वैसे और एग्ज़ाम जो होते हैं दो घंटे में सौ क्वेश्चन करने होते हैं, तो वहाँ भी थोड़ी टाइम की कमी हो जाती है, तो क्वेश्चन ही पढ़ने में टाइम लग जाता है, तो आपको जल्दी करने होते हैं और गोले भी भरने होते हैं। कई बार होता है कि चार गोले हैं, उत्तर सी आ रहा है तो बी में भर दिया या फिर डी में भर दिया, तो इस तरह की भी वहाँ एग्जाम में दिक्कत हो जाती है। तो इसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी होती है। तो दिया गया है, समस्याएं वस्तुतः जीवन का पर्याय है। यदि समस्याएं न हो तो आदमी प्रायः अपने आप को निष्क्रिय समझने लगेगा। ये समस्याएं वस्तुतः जीवन के प्रगति जीवन के प्रगति का मार्ग प्रशस्त करती है। समस्याएं तो सुलझाने के समय उसका समाधान करते समय व्यक्ति का श्रेष्ठतम तत्व उभर कर आता है। धर्म, दर्शन, ज्ञान, मनोविज्ञान इन्हीं प्रयत्नों की देन है। पुराणों में अनेक कथाएं यह भी शिक्षा देती हैं कि मनुष्य जीवन की हर स्थिति में जीना सीखें, वह समस्या उत्पन्न होने पर उसके समाधान के उपाय सोचे। जो व्यक्ति जितना उत्तरदायित्वपूर्ण कार्य करेगा उतना ही उसके समक्ष समस्याएं आएंगी और उनके परिप्रेक्ष्य में ही उसकी महानता का निर्धारण किया जाएगा। दो महत्वपूर्ण तथ्य स्मरणीय हैं। प्रत्येक समस्या अपने साथ संघर्ष लेकर आती है, ये बात बिल्कुल सही है। प्रत्येक संघर्ष के गर्भ में विजय निहित रहती है।
समस्त ग्रंथों और महापुरुषों के अनुभवों का निष्कर्ष यह है कि संघर्ष से डरना अथवा उससे विमुख होना लौकिक व पारलौकिक, तो लौकिक का विलोम भी पारलौकिक हो गया है, लौकिक या अलौकिक, तो ये भी विलोम होता है अगर विलोम शब्द में आए तो। और सभी दृष्टियों से अहितकर है, मानव धर्म के लिए प्रतिकूल है और अपने विकास को अनावश्यक रूप से बाधित करना है। आप जानिए, उठिए, दृढ़ संकल्प और उत्साह एवं साहस के साथ संघर्ष रूपी विजय रथ पर चढ़ जाएं और अपने जीवन के विकास के बाधाओं रूपी शत्रु पर विजय प्राप्त कीजिए। तो ये हमने पूरा गद्यांश पढ़ लिया। आप लोग भी, मैंने आप लोगों ने इतनी देर में पढ़ लिया होगा या फिर आप वीडियो रोक के आराम से पढ़िए। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो एक दोस्तों, इस गद्यांश का उचित शीर्षक दीजिए या बताइए। जीवन एक समस्या, महानता के उपाय, संघर्ष सफलता का आधार, या फिर जीवन एक संघर्ष। तो इसको पढ़ के दोस्तों, जब आप इसको ध्यान से पढ़ेंगे तो इसमें इसका उचित शीर्षक जो निकल के आएगा तो वो दोस्तों संघर्ष जी, संघर्ष सफलता का आधार। तो संघर्ष सफलता का आधार ऑप्शन नंबर सी में हमारा दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है, धर्म, दर्शन, ज्ञान आदि किस प्रेरणा से पैदा हुए हैं? आनंद की प्रेरणा, शांति की प्रेरणा या संघर्ष की प्रेरणा या अन्य समाधान की प्रेरणा से। धर्म, दर्शन, ज्ञान, धर्म, दर्शन, ज्ञान, मनोविज्ञान। तो ये दोस्तों धर्म, दर्शन, ज्ञान यहाँ पर है, मनोविज्ञान उन्हें प्रयत्नों की देन है, यानी कि इसमें समस्या समाधान की प्रेरणा से। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। धर्म, दर्शन, ज्ञान आदि किस प्रेरणा से पैदा हुए? समस्या समाधान की प्रेरणा से। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन है, लेखक का इस वाक्य से क्या आशय है? समस्याएं वस्तुतः जीवन का पर्याय हैं। तो ये आपको थोड़ा समझना होता है। समस्याएं वस्तुतः जीवन का पर्याय हैं, जीवन स्वयं में एक समस्या है। अगला ऑप्शन है, जीवन समस्या नहीं एक संघर्ष है। जीवन में समस्याएं तो होती हैं, उन्हें स्वीकार करना चाहिए। जीवन और समस्याएं दोनों त्याज्य हैं। तो आपको भी इसको पढ़ के लग गया होगा दोस्तों कि समस्याएं वस्तुतः जीवन का पर्याय हैं। समस्याएं तो यहाँ पर दोस्तों समस्याएं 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 के बारे में बताया गया है। अगर आपने ध्यान से पढ़ा होगा तो आप इसका उत्तर दे देंगे। तो समस्याएं वस्तुतः जीवन का पर्याय है। जीवन में समस्याएं तो होती हैं, उन्हें स्वीकार करना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही होगा। इस गद्यांश का मूल स्वर है, तो इस गद्यांश का आपको मूल स्वर बताना है। आपको इस गद्यांश से क्या मिल सीख मिली वही बताना आपको। निराशाजनक, चिंतनपरक, विश्लेषणात्मक या फिर प्रेरणापरक। तो दोस्तों निराशा इस पढ़ने के बाद निराशाजनक तो हमारे हाथ नहीं लगी, चिंतन परक भी नहीं, विश्लेषणात्मक भी नहीं किया हमने, तो प्रेरणापरक ये हमारे लिए पूरा गद्यांश रहा। अगला क्वेश्चन है, तो इसमें पाँच क्वेश्चन इकतालीस तक, तो अगले में हम उन्नीस क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। लेखक ने पाठकों को क्या प्रेरणा दी है? समस्याओं से बचने की, जीवन को जीने की, या संघर्ष पथ पर विजय पाने की, या फिर दायित्वपूर्ण काम करने की। तो दोस्तों लेखक ने पाठकों को क्या प्रेरणा दी है? तो अगर आप इसको आपने सही से पढ़ लिया होगा तो लेखक ने बताया है कि संघर्ष करने से ही, जो संघर्ष है, संघर्ष से ही मनुष्य अपने जीवन में सफलता पा सकता है। तो ये इसमें हमको जब हमने पूरा पढ़ा तो हमें ये मिला इसमें। तो लेखक ने यही प्रेरणा दी है कि संघर्ष पथ पर विजय पाने की, ना कि समस्याओं से बचने की, जीवन को जीने की या फिर दायित्वपूर्ण काम करने की नहीं, तो संघर्ष पथ पर विजय पाने की। तो ये थे दोस्तों आज के क्वेश्चन, टोटल 21 क्वेश्चन थे। इसमें से आपके कितने सही हुए आप कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो और भी वीडियो हैं बहुत सारी कांस्टेबल और एसआई के, आप जिसकी भी तैयारी करते हैं आप देख सकते हैं। इसके अलावा आप कोई और एग्जाम की तैयारी करते हैं तो उस आपके लिए भी और भी प्रीवियस ईयर पेपर हैं, आप उन्हें देखिए। और भी जीके के संबंधित बहुत वीडियो हैं। तो thank you friend, thank you so much. मिलते हैं अगले वीडियो में।